Hello Friends, स्वागत है आप सबका मेरे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है Vikas31Tech। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपको पता है कि आजकल इंस्टाग्राम के ऊपर रील्स का काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड चला हुआ है, सब रील्स बना बना कर इंस्टाग्राम पर डाल रहे हैं। लेकिन आज की इस वीडियो में मैं आपको सिखाने वाला हूं कि आप अपने फेसबुक अकाउंट पे रील्स वीडियोस कैसे अपलोड कर सकते हैं या शॉर्ट वीडियोस कैसे अपलोड कर सकते हैं। तो वीडियो काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है, तो वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे न्यू हैं, पहली बार मेरे चैनल को देख रहे हैं, तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लें ताकि आपको मेरी आने वाली हर एक नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले मिले। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल फ़ोन की स्क्रीन के ऊपर, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं। तो हमें सबसे पहले इसमें फेसबुक की जो हमारी एप्लीकेशन है उसको ओपन कर लेना है। इस पर क्लिक करके इसे ओपन कर लेता हूँ। तो ये कुछ इस तरीके से हमारे सामने खुल जाएगी, आप देख सकते हैं यहाँ पे। ठीक है, हमारा होम पेज खुल गया है यहाँ पे। इसके बाद हमें यहाँ पे ये थ्री लाइंस दिखाई दे रही होंगी, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है और यहाँ पे हमें आप यहाँ पे देख सकते हैं एक रील का ऑप्शन हमें यहाँ पे दिखाई दे रहा है। हमें इस रील वाले ऑप्शन पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो फेसबुक पे जो रील्स डली हुई हैं वीडियो जो और लोगों ने डाली है वो हमारे सामने आ जाएंगी। जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो आप देख सकते हैं ये रील वीडियो हमारे सामने चलने लग गई है किसी और की। ठीक है, मैं इसको पॉज कर देता हूँ। ठीक है, उसके बाद हमें यहाँ पे reels video upload करनी है तो हमें ये ऊपर यहाँ पे क्रिएट का एक ऑप्शन दिखाई देगा, हमें इसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद हमसे ये पहली बार हम अपलोड करेंगे तो हमसे ये एक्सेस मांगेगा, तो हमें यहाँ पे एलो एक्सेस करना है। ठीक है, और इसके बाद यहाँ से इसको भी हमें एलो कर देना है, ऑडियो को रिकॉर्ड करना है वो भी एलो कर देना है। उसके बाद आप देख सकते हैं मेरा ये बैक कैमरा इसका ओपन हो गया है। तो आप यहाँ से रिकॉर्ड भी कर सकते हैं वीडियो डायरेक्ट कैमरे से। ठीक है, रिकॉर्ड के साथ साथ यहाँ से आप ये यहाँ पे म्यूज़िक का ऑप्शन है, आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आप इसकी लाइब्रेरी में चले जाएंगे। यहाँ से आपको जो भी सॉन्ग्स यहाँ पे डालने हैं वो आप यहाँ से सिलेक्ट भी कर सकते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पे सारे ना सॉन्ग्स आ जाएंगे जो आपको सॉन्ग डालना हो। ये नाइन्टीज़ के हैं, ये बॉलीवुड के आ गए। ठीक है, यहाँ पे सारे बॉलीवुड के आ जाएंगे सॉन्ग्स, आप देख सकते हैं एक एक करके। यहाँ पे ये इंडियन पॉप आ गए। ठीक है, यहाँ पे ये सारे सॉन्ग्स हैं आपके सामने, आप देख सकते हैं।
आप यहाँ पे सॉन्ग्स जो आपको अच्छा लगे अपने रील्स के लिए वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं आप पंजाबी सॉन्ग्स भी हैं, पॉप भी हैं, तमिल, तेलुगु, पार्टी हिट्स, हर तरह के सॉन्ग आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएंगे। और अगर आपको कोई म्यूज़िक सर्च करना है तो आप यहाँ पे ये सर्च म्यूज़िक का एक ऑप्शन दे रखा है इन्होंने, तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आपको जो भी म्यूज़िक सर्च करना हो, जैसे मैं यहाँ पे आपको कुछ भी एक सर्च करके दिखा देता हूँ गाना, जैसे तेरे नाम, इसको हम सर्च करके देख लेते हैं यहाँ पे। तो इस वर्ड से रिलेटेड जो भी सॉन्ग्स होंगे वो हमारे सामने यहाँ पे खुल जाएंगे। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कितने सारे सॉन्ग हैं इस नाम से। तो आपको जो भी यहाँ पे अच्छा लगे वो आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से कैंसिल कर देंगे। तो इस तरीके से आपको म्यूज़िक सेलेक्ट करना है यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे इस वाले एरो पे क्लिक कर देंगे तो ये वापस चला गया। उसके बाद हमारे पास ये सेकंड ऑप्शन आता है ब्यूटी का, मतलब इफेक्ट लगाने का है ये। इस पर हम क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये ब्यूटी का ऑन हो गया है और इसको दोबारा क्लिक करेंगे तो ये ऑफ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे ये वाला थर्ड ऑप्शन जो है इस पे हम क्लिक करेंगे और यहाँ से हम टाइमर सेट कर सकते हैं, ठीक है। काउंटडाउन लगा सकते हैं अपनी वीडियो में तीन सेकंड या दस सेकंड का। रिकॉर्डिंग की लेंथ यहाँ पे हम सेट कर सकते हैं, तीस सेकंड तक की हम अपलोड कर सकते हैं इसमें, ठीक है। रिकॉर्ड करके सेट कर सकते हैं यहाँ से जितनी हमें चाहिए उसके अकॉर्डिंग इसे कम ज़्यादा कर सकते हैं हम पकड़ के। और उसके बाद हम इसे जैसे सेट पे क्लिक करेंगे तो ये उस पर सेट हो जाएगी। उसके बाद मैं अभी यहाँ से कैंसिल कर देता हूँ। उसके बाद हमें एक ये ऑप्शन मिलता है यहाँ पे, हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे फोर्थ ऑप्शन पे, तो यहाँ से हम कोई पिक यहाँ पे इंसर्ट कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं कोई भी हम इनमें से सिलेक्ट कर सकते हैं, या फिर हम सेकंड वाला जो ऑप्शन है ये कैमरा रोल का, अपनी गैलरी में से भी कोई यहाँ पे पिक अपलोड कर सकते हैं। बैकग्राउंड के लिए हो गया ये एक तरीके से, तो इसे डन पे क्लिक कर देंगे। उसके बाद ये सारी चीज़ें हो गई है यहाँ पे, ठीक है। कोई बैकग्राउंड लगाना हो तो आप वहाँ से सिलेक्ट करके लगा सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे गैलरी का एक ऑप्शन दिखाई दे रहा है। अगर आपको गैलरी में आपने कोई बना रखी है वीडियो, कोई रील बना के रखी हुई है, तो आप यहाँ से उसे सिलेक्ट करके डाल सकते हैं। या फिर आप यहाँ पे ये कैमरे चेंज का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करेंगे तो कैमरा फ्रंट कैमरा हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे एक ये चीज़ और है, यहाँ पे ये फ्लैश का है, इसको ऑन करेंगे तो आपकी फ्लैश लाइट ऑन हो जाएगी और इस पर ही क्लिक करेंगे तो आप देख सकते हैं ये ऑन हो चुकी है। ठीक है, इसको बंद कर देंगे। ठीक है, उसके बाद मैं आपको एक वीडियो अपलोड करके दिखाता हूँ। मैंने इसमें की हुई है, मतलब बना के रखी हुई है वीडियो, तो मैं इस गैलरी पे क्लिक करके उसे अपलोड कर दूंगा। आप देख सकते हैं यहाँ पे भी वीडियो दिखाई दे रही हैं जो आपकी गैलरी में सेव हैं। ठीक है, तो आप यहाँ से भी कर सकते हैं और चाहें तो यहाँ से भी कर सकते हैं। ठीक है, तो मैं गैलरी में से कोई भी एक वीडियो पिक कर लेता हूँ। तो मैंने एक वीडियो ये पिक कर लिया है यहाँ से आपको सिखाने के लिए। तो इसके बाद हम इसमें क्या क्या एडिट कर सकते हैं, यहाँ से हम इसमें म्यूज़िक डाल सकते हैं। हमें कुछ टेक्स्ट लिखना है इसके ऊपर तो हम इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम जो भी टेक्स्ट लिखना चाहें वो हम यहाँ से लिख सकते हैं, जैसे क्यूट लिखना चाहें। ठीक है, यहाँ से इस टेक्स्ट की ड्यूरेशन आप सेट कर सकते हैं इस पर क्लिक करके कि ये कितने टाइम तक के लिए चलेगा, पूरी वीडियो में चलाना है या इसे थोड़ी वीडियो में चलाना है। इसे पकड़ के आप मूव कर सकते हैं जहां आपको सूटेबल लगे। ठीक है, इस पर क्लिक करके, ठीक है, इस तरीके से हो जाएगा ये। उसके बाद डन करेंगे, टेक्स्ट आ गया यहाँ पे। उसके बाद यहाँ पे ट्रिम का ऑप्शन है, इस ट्रिम पे क्लिक करके आप इस वीडियो को ट्रिम कर सकते हैं जितनी आपको रखनी हो। ठीक है, उसके हिसाब से आप इसे कम ज़्यादा काट सकते हैं। ठीक है, उसके बाद आपको डन कर देना है। तो ये सारी चीज़ें होगी। यहाँ पे नीचे सेव का ऑप्शन है, आपने कोई कैमरे से वीडियो बनाई है तो आप उसे पहले सेव भी कर सकते हैं यहाँ पे सेव पे क्लिक करके। ठीक है, उसके बाद आपको नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो नेक्स्ट पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ये इस तरीके से आ गया, न्यू शॉर्ट वीडियो लिखा आ गया, यहाँ पे कैप्शन आ गया आपका। ठीक है, आप डिस्क्रिप्शन कुछ भी लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे क्यूट बेबी, यहाँ पे लिख देते हैं क्यूट बेबी। उसके बाद आप यहाँ से इसकी प्राइवेसी सेट कर सकते हैं कि आप किसको दिखाना चाहते हैं, फ्रेंड्स को, पब्लिक्स को। इसे डाउन कर देंगे और यहाँ पे ये मोर ऑप्शन का है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप सेट कर सकते हैं कि आपकी ऑडियंस कैसी होगी। उसके बाद यहाँ से बैक कर लेंगे और यहाँ इसे पोस्ट पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो ये आप देख सकते हैं यहाँ पे ये अपलोड होना शुरू हो गया है और कुछ ही सेकंड्स में अपलोड हो जाएगा। तब तक हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। ये हमारी वीडियो हो गई है। इसके बाद हमें बैक कर लेना है। अब हमारी वीडियो कहाँ पे दिखेगी वो मैं आपको बता देता हूँ।
मैं आपको स्टार्टिंग से बता देता हूँ, होम पेज पे आ गए। उसके बाद आपको थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको इस प्रोफाइल के ऊपर क्लिक करना है अपनी और आपको स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ से आपको देख सकते हैं फ़ोटोज़, रील्स, ये ऑप्शन दिख गया है। आपको इस रील्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और आप जितनी भी वीडियोस अपलोड करेंगे वो यहाँ पे आपको शो हो जाएंगी। इस पर क्लिक करना है, ठीक है। इस तरीके से ये डल गई है वीडियो यहाँ पे। तो इस तरीके से आप फेसबुक पे अपनी रील्स वीडियो बना के अपलोड कर सकते हैं बहुत ही आसानी से।
तो फ्रेंड्स, आपने देखा कि आप किस तरीके से फेसबुक के ऊपर रील्स वीडियो बना के अपलोड कर सकते हैं। बहुत ही इजी तरीके से मैंने आपको सिखाया है। अगर फिर भी वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी, कोई भी क्वेश्चन है आपके माइंड में, तो आप मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर पूछें। और अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, पसंद आई हो, तो इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। Thank you.